खरगाउन जिले के कस्रावत जन्पत की ग्राम जाओदाब में आवाजाही के मुख्य मार्गों को नीजी भूमी बता कर रास्ता बंद करने का मामला कलेक्टरेट पहुचा है ग्रामिनों ने कलेक्टर के नाम आवेदन सौप कर समस्या से निजात की मांग की है ग्रामिनों ने बताई कि पुर्वजों के समय से कस्रावत रोड इस्तित ग्राम जामला में आवाजाही कर रहे हैं इसी मार्ग से होकर बच्चे स्कुल कॉलेज जाते हैं वर्तमान में इस मार्ग पर कटिली जाडियां आधी रखकर ग्राम के सुरेज गुलाप सीह ने रास्ता बंद कर दिया है यह मार्ग सारोजनी कोकर लोग वर्षो से इसका इस्तमाल कर रहे हैं ऐसे में मार्ग बंद करने से गाउं में आना जाना बंद हो गया है विवात की इस्तती निर्मित हो रही है ग्रामिणों ने कलेक्टर से रास्ता खुलवाने की मांग की है खरगाउन से जयन्त गुपता की रिपोर्ट स्कूल के बच्चे जाने वाले हमारे मोले के वह भी जा पा रहे है और उसकी जो बोटर पंप का पाईद लगा दिया रस्ते के पूरे रस्ती पानी गया रहा रखता है और प्राइट दोनु आते बात कर लेते जमीन इसकी पटकेई की क्या है पर हमको तो समाधान चीए ना अगर इसके बाद भी तुम्हार समझ्य नहीं होती तो क्या करोगे आगे कारवाई आगे करेंगे क्या नाम है आपका नवीन वास्केलिए गरामपज्जा सेलानी के गरामजाउदा से आगे गरामजाउदा का जो मुख्य मार गए उसको शुरेश गुलातन ने अपनी निजी जमीन बताकर उस पे रास्ता रोग दिया का पेड़ वागे आभी काटे है आड़ा कर दिया है और फस्तर बागण लगा तो किते साल पुराना रोड़ तो तो नुसे हों सव साल पुराना प्राइसानि आरी आपको अब यह जाने आने न का पुरा भी किसानों के काम चल थे वो पुरा बादी से इसकोल जाने वाले बच्चों का आना जाना पर ने इसकोल बंद है क्या चाहते हैं आप तुम्हारा राष्टा तत्काल फाल जा रहा है और इस तहीं बजाए हमें साथ कि बार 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 लगा देखने राष्टा रोका है तुरेज पिता गुलाब चानले क्या नाम है तुम्हारा किसोर माल में हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगें डेल आइपोन को दबाना बिल्कुल भी ना मुलें